हेलो दोस्तों, अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब करें। आज की बहुत ही महत्वपूर्ण news bank of Maharashtra bank of Maharashtra की तरफ से बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है। मानव संसाधन प्रबंधन विभाग की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अब इस नोटिफिकेशन में क्या है, किसकी ये वैकेंसीज है, टोटल कितनी वैकेंसीज है, कब से फॉर्म अप्लाई होंगे, कितनी फीस है, इन सभी का जिक्र हम इस वीडियो में करेंगे। अगर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करें और अन्य फ्रेंड के साथ शेयर करें और लाइक करें। ये वैकेंसीज है, यहाँ देख सकते हैं आप, requirement notification, requirement of the journalist officer in scale first and scale third project 2022-23 के अंदर BANK OF MAHARASHTRA। ये रिक्वायरमेंट है जर्नलिस्ट ऑफिसर की स्केल सेकंड और स्केल थर्ड के लिए 2022-23 और BANK OF MAHARASHTRA। तो नेक्स्ट हम देखते हैं कि ये इसमें क्या-क्या प्रोसेस है। यहाँ से ये नोटिफिकेशन निकला है, ये आप देख सकते हैं। टोटल पोस्टों की संख्या दे रखी है यहाँ। जैसे आप देखोगे जर्नलिस्ट ऑफिसर फर्स्ट की टोटल एज दे रखी है इसके लिए। जर्नलिस्ट ऑफिसर सेकंड है, इसकी जो टोटल वैकेंसीज है यहाँ इसका डिवाइडेशन कर रखा है। 25 से लेकर 35 इयर्स की उम्र होनी चाहिए। एससी की कितनी पोस्टें हैं 60, एसटी की कितनी है 30, ओबीसी की 108 है, ईडब्ल्यूएस की 40 है, जनरल की एक सौ बासठ है और टोटल कितनी है 400 पोस्टें हैं जर्नलिस्ट ऑफिसर सेकंड की। जर्नलिस्ट ऑफिसर थर्ड की टोटल पोस्टें के लिए टाइम पीरियड एज जो है वो कितनी है 25 से लेकर 38 साल तक टोटल पोस्टें। एससी की 15, एसटी की 7, ओबीसी की 27, ईडब्ल्यूएस की 10, जनरल की 41 और टोटल कितनी है 100। और कुल मिलाकर कितनी पोस्टें हैं 500 पोस्टों के लिए नोटिफिकेशन है। बहुत ही बढ़िया रिक्वायरमेंट कह सकते हैं इसको। BANK OF BARODA की तरफ से आई है। अब देखते हैं इसके लिए कि और क्वालिफिकेशन में क्या चाहिए। क्वालिफिकेशन आपको यहाँ शो हो रही है फर्स्ट और सेकंड दोनों के लिए। तो देखते हैं क्वालिफिकेशन। अब देखो सबसे पहले इसने क्या क्या है, क्वालिफिकेशन 400 पोस्टों के लिए क्या चाहिए। जो journalist officer first scale second है इसकी टोटल 400 पोस्ट है। इसके लिए क्वालिफिकेशन कहता है bachelor degree in any disciplines in with minimum 60% mark in the aggregate of the all semesters. तो बैचलर डिग्री आपके पास चाहे बीए है, बीएससी है, बीकॉम है, उसके अंदर आपके 60% मार्क होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप ओबीसी में है, एससी है, एसटी में है तो आपको कितने 55% मार्क चाहिए, तो ये कंपलसरी है। और अगर 100 डिग्री की पोस्ट के लिए चाहिए तो सेम ही है, बैचलर डिग्री में 60% मार्क होने चाहिए, एससी ओबीसी में है तो 55% मार्क, ये कंपलसरी है, क्वालिफिकेशन में होनी चाहिए। और ओनली फॉर बैचलर डिग्री ही मांगी है और किसी प्रकार की कोई डिग्री नहीं है।
उसके बाद कहता है कि experience, post qualification work experience of three years and an officer in schedule commercial banks. और एक्सपीरियंस यहाँ मांगा गया है कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको, कितने ईयर्स का, थ्री इयर्स का। किसके अंदर, जो सेकंड वाली पोस्ट है और थर्ड वाली पोस्ट में एक्सपीरियंस कितना मांगा गया है, फाइव इयर्स का मांगा गया है। नेक्स्ट देखते हैं, एज मैंने पहले ही आपके साथ शेयर की। नेक्स्ट देखते रहिए आप। अब चलते हैं अपने साठ परसेंट, ये मैंने पहले बता दिया परसेंटेज आपका। अब देखो ये है, इसके अंदर शेड्यूल कास्ट के अंदर कितनी छूट मिलने वाली है एज के अंदर। शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स के अंदर फाइव इयर्स की छूट है। अदर बैकवर्ड्स क्लासेज के लिए नॉन क्रीमी लेयर्स के लिए तीन इयर्स की छूट है। और इसके अलावा पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी के लिए जैसे कि पी डब्ल्यू बी डी होगी और पी डब्ल्यू बी डी के अंदर O B C, S C, S T या जनरल ई डब्ल्यू एस इनके लिए एस सी के लिए पंद्रह इयर्स की है और पी डब्ल्यू की ओ बी सी के लिए तेरह इयर्स की छूट है और पी डब्ल्यू के लिए जनरल या ई डब्ल्यू एस के लिए दस इयर्स की छूट दे रखी है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट आ जाते हैं हम। ये देखिए स्केल, पे स्केल की अगर बात करें इसकी तो पे स्केल एक अच्छा पे स्केल मिल रहा है यहाँ। स्केल ऑफ सेकंड पोस्ट के लिए, सेकंड पोस्ट के लिए पे स्केल है अड़तालीस हज़ार एक सौ सत्तर रुपये और स्केल थर्ड के लिए कितना है, तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। यहाँ से ये शुरू होने वाला है, यहाँ तक लास्ट आप देख सकते हो कि कितना जाने वाला है। नेक्स्ट देखते हैं, ये रहा, ये फिर नेक्स्ट अपने चलते हैं। हाँ, ये रहा अपने पास पेपर का कि टाइप्स ऑफ पेपर। तो इसमें टोटल 150 क्वेश्चन आने वाले हैं। दो इयर्स को आपको टाइम मिलेगा, दो घंटे का। इंग्लिश लैंग्वेज के 20 क्वेश्चन आएँगे और क्वांटिटी एप्टीट्यूड मतलब मैथमेटिक्स के 20 क्वेश्चन आने वाले हैं, रीजनिंग एबिलिटी के 20 क्वेश्चन आने वाले हैं और प्रोफेशनल नॉलेज के 90 क्वेश्चन आने वाले हैं। और इस तरह से टोटल 150 नंबर का पेपर होगा और मैक्सिमम मार्क भी 150 है और टोटल टू इयर्स है। नेगेटिव मार्किंग भी इसके अंदर है। यहाँ दे, देखो, the test of professional knowledge में consist of bank banking related questions, there is no negative marking in online examination. तो यहाँ साफ सुथरा लिखा रखा है किसी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और पेपर कैसा होगा, ऑनलाइन पेपर होगा। नेक्स्ट देखते हैं अपने और एक क्वालिफिकेशन के बारे में इसके में दे रखा है। तो नेक्स्ट अपने चलते हैं इसमें फीस, मेन मुद्दे पर चलते हैं कि फीस कितनी है इसकी। तो फीस अगर देखें तो फीस काफ़ी हाई रखी हुई है।
जनरल ओबीसी के लिए फीस जो है एप्लीकेशन फीस एक हज़ार रुपये है और जीएसटीसी के एक सौ अस्सी रुपये है, तो टोटल ग्यारह सौ अस्सी रुपये लगेंगे जनरल ईडब्ल्यूएस या ओबीसी के लिए। एससी एसटी के लिए ओनली मात्र सौ रुपये फीस है, अठारह रुपये जीएसटीसी है और एक सौ अठारह रुपये एससी ओबीसी के लिए काफ़ी अच्छा है भाई ये एक सौ अठारह रुपये में आपका फॉर्म भरा जाएगा और जबकि ईडब्ल्यूएस ओबीसी के लिए वही ग्यारह सौ अस्सी रुपये है। तो इस तरह से हमने देखा कि ये बैंक ऑफ बड़ौदा के टोटल 500 टोटल जो 500 पद थे इनके लिए ये पोस्टें आई हुई थी और इसके अंदर दो वर्गीकरण था, 400 और 100, और 400 के अंदर सेकंड और इसके अंदर फर्स्ट। तो इस तरह से अगर आप इस क्वालिफिकेशन को है, अगर आप में ये क्वालिफिकेशन जो यहाँ मांगी गई है तो आप फॉर्म जरूर भरें। एस सी एस टी तो जरूर ही भरें क्योंकि उनके लिए फीस भी नाम मात्र की है। इसी तरह से लगातार चैनल पर बने रहने के लिए नौकरी से संबंधित रिजल्ट, नए नोटिफिकेशन से संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.